हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCAri sumit। आज के वीडियो में बहुत एक ख़ास चीज़ बताने वाला हूं मैं कि अब सर्दियां आ ही गई हैं, आपको पता ही है। सुबह सुबह जब गाड़ी ठंडी होती है और हम बैठते हैं गाड़ी में, सुबह हो या शाम हो, जब भी धूप ख़त्म हो जाती है तो उस समय हमें एक प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा। वो किस चीज़ की होती है? वो होती है जो moisture जैसा आने लगता है ना, जो टेम्परेचर डिफरेंस होता है उससे। अब वो बरसातों में कैसे होता है वो मैं आपको बता चुका हूँ। हम शीशे बंद करते हैं, अंदर गर्मी होती है और एकदम से जो अंदर भाप जैसी है वो शीशे पे जमने लगती है। तो वही चीज़ होती है सर्दियों में। अब बरसातों में एक अलग टाइप का होता है क्योंकि सडन वहाँ पर जो चेंज है वो हो जाता है टेम्परेचर में, क्योंकि पहले नॉर्मली चल रहा था, बारिश आई, एकदम से बाहर ठंडा हो गया और जो windshield है वो ठंडी हो गई। जैसे मेरी गाड़ी है, घर के बाहर खड़ी रहती है और रात को टेम्परेचर डाउन होता है, बहुत ठंडी हो जाती है। अब उसके बाद क्या होता है कि थोड़ा सा ये धूप आ रही है नीचे ऊपर हो, उसको इग्नोर करना, सामने से धूप पड़ रही है। तो उस समय क्या होता है कि शीशा बहुत ज़्यादा ठंडा हो रखा होता है। जैसे ही हम गाड़ी में आके बैठते हैं, हमें सामने एक भाप जैसी सी दिखने लगती है। एक बंदा बैठा हो तो कम दिखेगी, जितने ज़्यादा अंदर लोग बैठेंगे उतनी ज़्यादा दिखेगी। शीशे हम खोल नहीं सकते क्योंकि बाहर इतनी ठंड हो रही होती है। जैसे अब हमारे यहाँ तो उत्तराखंड में तो टेम्परेचर वैसे ही इतना डाउन हो गया है, तो टाइम आ चुका है कि हाँ हीटर की नीड जैसी लगने लगी है। अब हम क्या करते हैं, हम सीधा जो गाड़ी स्टार्ट करी, अब हमें जल्दी से जल्दी जो windshield है उसे साफ़ करनी होती है। गाड़ी स्टार्ट करी और हम सीधा जो ब्लोअर है हमारा उसे हम windshield की तरफ करके और हॉट की साइड कर देते हैं। अब वहाँ पर एक कैच है, वहाँ क्या प्रॉब्लम होती है और क्या मतलब हमें क्या चीज़ इग्नोर करनी है वो बहुत ध्यान से सुनना आप, वो चीज़ आपको बहुत आगे काम में आएगी। देखो हम क्या करते हैं, हम सीधा गाड़ी स्टार्ट करी हमने और डायरेक्टली हम यहाँ से ऐसे करके फ़ैन ऑन करा और इसे गर्म पे कर लिया और इसे windshield की तरफ ऐसे करके कर लिया। अब हम वेट करने लगते हैं। अब ये सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या होती है, जैसे ही हम कोल्ड स्टार्ट कर रहे हैं गाड़ी को, उस समय आप सपोज़ करिए कि आपने चाय है, चाय आप गर्म कर रहे हैं कोई, और चाय के ऊपर से आप जैसे वो गर्म आपने चढ़ा दी है गर्म करने के लिए या कोई भी चीज़ है, और ऊपर से उसमें फूंक मारते हैं, तो क्या होगा, चाय देर से गर्म होगी ना, क्योंकि आप फूंक मार रहे हैं, हैं एक तरह से वो ठंडा करने के लिए, और नीचे से आपने गैस जला रखी है। अब वही चीज़ आप यहाँ समझो, एग्जाम्पल बहुत बुरा था <laughs> लेकिन फिर भी आपको ये इजीली समझ में आएगा। क्या है इसमें, हम यहाँ से इसे कर दिया, ठीक है। अब जो हमारी गर्म हवा आती है ना, वो कोई इसमें हीटर वगैरह नहीं होता, जो कूलेंट होता है हमारा, जो कूलेंट इसमें चल रहा है, अब जैसे गाड़ी ठंडी थी तो ठंडा था कूलेंट सब, अब जैसे गाड़ी गर्म होगी धीरे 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 टेम्परेचर लेगी, क्योंकि हमारा सबसे पहली चीज़ होती है जब भी कोल्ड स्टार्ट होता है तो सबसे पहली चीज़ हमारी गाड़ी को गर्म करना, इंजन जो हमारा वर्किंग टेम्परेचर है उस पर आए। लेकिन जैसे ही वो सर्कुलेट होना शुरू हो जाता है उसमें हम यहाँ से इसको चलाए थे। अब जब ये हमारा हॉट वाली साइड हम करते हैं, ये देखिए, ये हॉट वाली साइड जब हम करते हैं तो जो फ्लैप होता है, जो हवा होती है, हवा वो हमारे उन कॉइल्स में से जिसमें से कूलेंट निकल रहा है, उन कॉइल्स में से होकर आती है। अब आप ये समझिए, एक तो हम गाड़ी को कोल्ड स्टार्ट हमने करा, हम चाह रहे हैं गाड़ी गर्म हो जाए, लेकिन उसके साथ साथ उस पर हमने हवा चला दी है। अब क्या है, जो गाड़ी है वो टेम्परेचर काफ़ी देर से अचीव करेगी। हमें एक तो गर्म हवा आ नहीं रही, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जो हमारा कूलेंट है वो ठंडा है उसमें, तो गर्म हवा कैसे आएगी। और उसके बाद हम ये चाह रहे हैं गाड़ी गर्म क्यों नहीं हो रही। तो सबसे पहली चीज़ आपको करनी है, आप कोल्ड स्टार्ट कर दे गाड़ी को, वो चीज़ ना करें। दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट पहले आ जाओ गाड़ी में, वो चीज़ मत करो कि डायरेक्टली windshield के लिए वो चला दिया, हवा जो है ब्लोअर चला दिया। उसको तब चलाओ आप जब गाड़ी आप आगे बढ़ा लो, क्योंकि कोल्ड स्टार्ट जब हम करते हैं तो खड़ी गाड़ी में उतना जल्दी टेम्परेचर अचीव नहीं होता जितना गियर लगा के आप मूव करने लगते हैं तब होता है। तो आप दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट जो भी आपको कोल्ड स्टार्ट करनी है वो आप करो आइडल पे। रेस तो कभी देनी नहीं है, ये तो हमेशा थंब रूल है। रेस कभी भी खड़े इंजन में, चाहे गर्मी सर्दी कुछ भी हो, न्यूट्रल में रेस दी ही नहीं जाती किसी भी इंजन में, ठीक है। अब आपको करना क्या है, सीधा आपने स्टार्ट करा, दो मिनट चार मिनट जो भी आपको कोल्ड स्टार्ट करना है वो आपने कर लिया। अब उसके बाद जब गाड़ी आपकी बढ़ी आगे, तब आपको यहाँ पर इसे ले आना है, जो भी आप windshield की तरफ करते हैं, और इसको पूरा मत करना, इसको थोड़ा करना जिससे फ्लो अब भी कम ले, क्योंकि अभी भी पूरी तरह टेम्परेचर नहीं लिया हुआ होगा। इसको थोड़ा करना और आपको जो भी सर्कुलेशन लेना है, एक नंबर दो नंबर इतना ही लेते हैं, वो चीज़ कर लेना। उससे आपका क्या है, उससे आपका धीरे धीरे हवा जो है वो लगने लगेगी, और ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ दो किलोमीटर में ही आपका, उससे भी जल्दी और दो से तीन मिनट में ही आपका जो windshield है वो क्लियर हो जाएगी। अब उसको मेंटेन कैसे करोगे आप कि अंदर सफोकेशन भी ना हो जाए, और क्योंकि गर्म हवा है तो सफोकेशन होगा ही होगा। तो आपको मेंटेन कैसे करना है, आपको मेंटेन करना है, देखो सबसे पहले तो इसके थ्रू ये हमारा है फ्रेश एयर का। जब भी ये कहा जाता है कि जब भी आप गर्म हवा चला रहे हैं तो ये करिए, इसके साथ साथ ये भी कर सकते हैं हल्के हल्के जो विंड है उसे डाउन कर लो, ठीक है। लेकिन इसको ये ध्यान रखना, आप जब भी गाड़ी खड़ी करोगे फिर इसको इधर ही करना है, क्योंकि नहीं तो चूहा वगैरह एंटर कर सकता है, ये चीज़ मैं साथ के साथ बता रहा हूँ, ठीक है। एक तो ये हुआ हमारा फ्रेश एयर अंदर की तरफ ले सकते हैं आप, तो फिर आपकी जो सफोकेशन है वो नहीं होगा। और उसके साथ साथ जो ये गर्म हवा का लेवल है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसके थ्रू ही कम ज़्यादा करें, आप भले ही दो नंबर पर रखो, लेकिन ये जो यहाँ हीटिंग का लेवल है उसको आप कम कर लो। इससे क्या होगा, इससे जो हमारी गर्म हवा है वो कम आएगी अंदर और सफोकेशन कम बनेगा। नहीं तो जो मैं करता हूँ, मेरा तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं ये करता हूँ कि हल्के हल्के करीब यानी आप ये समझिए दस दस एम एम, बारह बारह एम एम, पंद्रह एम एम, आधा इंच करीब ग्लास जो है आगे के वो दोनों खोल ले तो दोनों, एक को ही मत खोलना, उससे जो वेंटिलेशन है वो सही से हो भी नहीं पाएगा और दूसरा कुछ आवाज़ आने लगेगी अलग तरह की। तो दोनों साइड के फ्रंट वाले खोल लो आप, वो चीज़ सही है, और उससे आपका एक सर्कुलेशन बन जाएगा जिससे किसी भी तरह की आपको जो एक सफोकेशन वाली प्रॉब्लम होती है वो गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी नहीं होगी और आप इजीली चल पाओगे। मेंटेन आपको ऐसे ही करना है कि इजीली मेंटेन होता रहेगा टेम्परेचर, कि इसको जो टेम्परेचर नॉब है इसको करना है। कभी भी एसी नहीं चलाना। कई लोग होते हैं, मैंने देखा है, ये ध्यान रखना जब भी इसको कर रहे हैं, कुछ लोग एसी यहाँ पर ऑन कर लेंगे और साथ के साथ इसे करेंगे। एसी का गर्म से कोई मतलब नहीं है। आप ये समझिए, आप आ, ये ये बात हो गई कि आपको अगर गर्मी लगने लगी अपने उसमें रूम में, सपोज सर्दियाँ हैं, आपने हीटर चलाया, हीटर चलाने के बाद आपको गर्मी लगने लगी तो आपने हीटर का टेम्परेचर कम करने की जगह या हीटर बंद करने की जगह आपने एसी चला लिया जिससे वो मेंटेन रहा है। तो यहाँ ये वाली चीज़ हो गई। आप ये समझिए, भले ही यहाँ पर ये हमारा ऑन है, अगर ये ऑन रहेगा तो आप जो हमारा कंप्रेसर है वो चालू रहेगा, ठीक। तो इसे हमें रखना है ऑफ पे, ऐसे ऑफ पे, और जो हमारा ये है नॉब, इसे हम रेड की साइड रखेंगे जिससे हमारा जो कूलेंट वाली लाइंस हैं, गर्म लाइन है, कॉइल है, उसके थ्रू हवा पास होके आए और हमें गर्म हवा मिले। और एक चीज़ और ध्यान रखनी है हमें कि कभी भी शीशे पे हाथ नहीं मारना, कोई सा भी वेदर हो, मौसम कुछ भी हो, कैसा भी हो, कभी भी शीशे पे किसी भी तरह का ना कपड़ा मारिए ना हाथ मारिए, कुछ नहीं। बहुत आपको लगता है कि हाँ गंदा हो गया है तो हल्का सा स्प्रे करके, और कई लोग होते हैं डायरेक्टली जो कागज़ है, पेपर है, उसे ही ऐसे ऐसे फिराने लगते हैं, वो भी बहुत गलत है, क्योंकि डस्ट पार्टिकल इतने हल्के हल्के होते हैं, हमें नहीं पता होता। अंदर के साइड आप ये कर सकते हैं कि हल्का हल्का पानी लिया और जो कागज़ आप फिरा रहे हो ना, उस कागज़ पे भी हल्का पानी कर लिया जिससे वो सॉफ्ट हो जाए, और उसे लगा सकते हो, नहीं तो टिश्यू पेपर तो बेस्ट है, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और बाहर की साइड आपको कुछ नहीं करना, आपके जो वाइपर है वही सारा काम कर देंगे। नहीं तो सबसे बेस्ट है पानी में भिगाओ गीला कपड़ा, उसको निचोड़ो और फिर मारो शीशे पर। उसके अलावा कुछ नहीं। कोहरा कितने से कितना हो, कितना भी ज़्यादा कोहरा हो, बाहर कोई हमें टेंशन नहीं लेनी। हमें इसी तरीके से जो आपको तरीका बताया मैंने कि आपको किस तरह से मेंटेन करना है, वही आपको फॉलो करनी है चीज़ें। एक नंबर दो नंबर जो आपको सही लगे वो करना है। टेम्परेचर यहाँ के थ्रू मेंटेन करिए और इसको जो हमारा फ्लो है उसको windshield की तरफ को रखिए। तो क्या होगा, आपकी जो windshield है अभी भी हमारे गर्मियों में जैसे अभी टाइम हो रहा है, आप देखिए आगे कोई भाप आपको नहीं दिख रही। वो क्यों नहीं दिख रही? क्योंकि सूरज पड़ रहा है सामने से और जो windshield है वो गर्म हो गई है। अब गर्म हो गई है तो इसका मतलब जो भाप है वो नहीं जम रही इसमें। यही हमारी जो सुबह सुबह का टाइम होता है, windshield जो है ठंडी होती है, तो इस वजह से टेम्परेचर डिफरेंस हो जाता है। यही चीज़ है, जब हम यहाँ से इसको ऊपर फ्लो करके windshield की तरफ फ्लो करके और इसको गर्म की साइड कर देते हैं, तो क्या है, ये जो हमारे windshield है ये हमारी गर्म हो जाएगी और बाहर की भले ही कोई हवा, ठंडी हवा भी लग रही है, जिस चलते में कोहरा भी है कुछ है, तो वो उससे moisture जो है वो यानी कंडेंस होकर जमेगा नहीं, वो उड़ता चला जाएगा क्योंकि windshield ऑलरेडी गर्म है और यहाँ से लगातार गर्म होती जा रही है। आपको सडन डिफरेंस दिखेगा जैसे ही आप इसको बंद कर देंगे, ऑफ कर देंगे, आपको एक मिनट भी नहीं लगेगा, फिर से वैसा कंडेंसेशन और जो moisture जैसा है वो आपको फिर से दिखने लगेगा। तो अब सर्दियाँ आ गई थी, मैंने सोचा कि क्यों ना ये बनाया जाए, क्योंकि आज मैं खुद निकला था सुबह सुबह, तो वही चीज़ एकदम मुझे ध्यान आ गई। मैंने कहा इस टॉपिक को मैंने अब तक कवर नहीं करा है, मैंने कहा चलो ये बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी सब लोगों को। सब लोग फेस करते हैं, ये कुछ ऐसा नहीं है कि मेरी दो लाख की गाड़ी है या बीस लाख की गाड़ी है, कुछ भी है, ये सब गाड़ियों में होता है, ये नेचुरल फिनोमिना है। लेकिन इसको टैकल कैसे करना है, कई लोग इसी में उलझे रह जाते हैं, यार क्या करें कि इसको ज़्यादा कर दिया तो घुटन होने लगी और इसको फिर फ्लो को कम ज़्यादा कर दिया तो अजीब सा फील होने लगा, इसको नॉर्मल करा तो फिर भाप जमने लगी। लोग इसी में उलझे रह जाते हैं। आप स्टार्टिंग में दोबारा बता रहा हूँ, स्टार्टिंग जो करो इसको बिल्कुल बंद रखो, सब कुछ ऑफ पे, इंजन को कोल्ड स्टार्ट कर लो, दो मिनट तीन मिनट चार मिनट जो भी है, गाड़ी आप बढ़ा लो आगे, जहाँ निकलना आपको निकल लो। फिर उसके बाद इसको हल्के फ्लो पर, इसको हल्के फ्लो पर एक नंबर या दो नंबर जो भी आपको चलाना है windshield की तरफ आप इसको चलाओ, और जैसे ही आप आगे बढ़ने लगोगे एक किलोमीटर डेढ़ किलोमीटर बाद आपको फ़र्क दिखने लगेगा। और उसके बाद आप इसको, अगर आपको नहीं फ़र्क दिख रहा फिर आप टेम्परेचर बढ़ा सकते हो, यहाँ से रेड की साइड ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। और ये तो आपको अजीब सा लगने लगेगा क्योंकि आप ज़्यादा फ्लो करोगे तो आपको फेस पर ही हवा टकराने लगेगी बहुत ज़ोर से गर्म, तो आपको अजीब लगेगा। तो इसको फ्लो को मत करना, फ्लो को एक या दो नंबर पे, दो नंबर पे ही रहने देना स्टार्टिंग में, और बाकी इसको टेम्परेचर को बढ़ा लेना, हवा जो है ज़्यादा गर्म हो जाएगी जिससे एकदम से वो साफ़ हो जाएगा। और फिर इसको यहाँ पर ला के कम टेम्परेचर करके जहाँ आपको सही लग रहा है, चाहे आप सेंटर में कर सकते हो चाहे इधर कर सकते हो, करके आप फिर से एक नंबर या दो नंबर जहाँ आपको ठीक लग रहा है वो आप कर सकते हो, दैट्स it. और इसको सर्कुलेशन पर रखना है और जहाँ पर आपको लगे यहाँ कर देना, नहीं तो यहाँ रख के आप हल्के हल्के जो ग्लासेस हैं उनको खोल सकते हो। तो यही था इस वीडियो में, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। पसीना बह रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। जय हिंद।